हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? तो अभी सुबह के सिक्स थर्टी हो रहे हैं और मैं यहाँ लग गई हूँ इन कपड़ों को तह लगाने में, जो कि तीन चार दिन के कपड़े हैं, पर मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। जो एक साइड जो आपको कपड़े, जो जैकेट और जो कृषि की ड्रेस दिख रही है, सिर्फ वो कपड़े ऐसे हैं जो कि मतलब तह नहीं लगाने, क्योंकि वो कृषि पहन के गया था ना, तो इसलिए वो किनारे रखे हुए हैं। बाकी जो पूरा बिस्तर आप लोगों को कपड़ों से भरा दिख रहा है ना, ये सारे कपड़े मुझे आज तय करने हैं, जो कि तीन चार दिन से पड़े हैं, पर मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिल पा रहा था। एक दो दिन तो तबीयत ही ख़राब हो गई थी और फिर जो घर में काम लगा हुआ था ना, तो उसकी वजह से क्या होता है कि दिन भर थोड़ा देखना पड़ जाता है। और काम क्या होता है ना कि जैसे काम को अगर आप देखो ना उन्हें, तो आप जो उन्हें सब कुछ बताए रहो कि हाँ कैसे क्या करना है, फिर भी कुछ ना कुछ मिस्टेक उसमें हो जाती है, तो इसलिए उसको थोड़ा सा देखना पड़ता है। और पता है आप लोगों को कि मैं अकेली हूँ, तो कुछ वो घर के जो काम है वो तो रहते ही हैं, उसके साथ फिर वो लोग जो काम कर रहे थे उनको देखना, फिर चाय पानी उनका करना, थोड़ा सा मुझे मतलब टाइम नहीं मिल पा रहा था। जो काम मतलब करने वाले उनको तो मैं कर ही रही थी, और जो ऐसे जो कपड़े वगैरह जिनको मैं छोड़ के चलो बाद में होंगे तो उनको मैं मैंने छोड़ रखा था, पर ये पूरा बिस्तर भर गया था। तो मैंने कहा चलो आज सुबह पहले इन्हीं को काम करती हूँ। और सुबह उठने के बाद मैंने पहले ये सब्ज़ी छौंक दी थी, क्योंकि कृषु का स्कूल है, तो स्कूल है तो पहले तो सुबह जो बच्चों की जो नाश्ते तैयारी होती है, बच्चों के लंच ले जाने की, वो तो करना ही है। तो यहाँ मैंने सब्ज़ी छौंक दी है एक तरफ, और एक तरफ मैंने यहाँ पे काढ़ा रख दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे अपना जो कपड़े फोल्ड करने वाला मैं काम कर रही थी कि इधर सब्ज़ी भी बनती रहेगी और साथ में मैं अपने जो कपड़े सारे जो फैले पड़े हैं <laughs> जो कि तीन चार दिन से, जिसके कारण कि पता है जब कपड़े फैल, कपड़े क्या कुछ कोई भी चीज़ें अगर फैली रहती है ना तो घर मतलब बहुत ही गंदा लगता है। तो बस सब्ज़ी मैंने छोंक दी थी, काढ़ा रख दिया था, धीरे धीरे बनती रहेंगी, क्योंकि सब्ज़ी छौंक दो ना तो फिर आराम से वो सूखी सब्ज़ी थी, दो तीन बार चेक करो तो बन जाती, तो उनको बार बार चलाना नहीं रहता है। और उसके तहत मैं इधर अपना जो कपड़े मैंने तय करने थे उनको ही मैं कर रही थी, और काढ़ा बन चुका था, तो बस हस्बैंड <laughs> छान लाए थे जो का, काढ़ा था, तो बस वो रख दिया मैंने, क्योंकि लेकिन जब आप काम करो ना तो फिर ध्यान नहीं रहता है कुछ खाने पीने का। तो पहले मैंने तो सारे कपड़े जो थे वो सारे मैं तय कर लिए थे मैंने, उसके बाद ही मैंने काढ़ा पिया था। और अभी क्या है कि कृषि भी स्कूल जा चुका है और हस्बैंड भी ऑफिस जा चुके हैं, तो बस यहाँ लग गई मैं अब, अब घर की जो सफाई है, क्योंकि जो भैया लोग काम कर रहे हैं ना वो लोग भी साढ़े नौ तक आ जाते हैं। साढ़े नौ बजे पहले पहले मुझे अपना घर का सारा काम करना आता है, नहाना, पूजा करना, घर की मतलब पोछा तो मैं अभी नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि घर के अंदर बाहर वो लोग दोनों तरफ जिस दरवाजे वगैरह चेंज करना था ना, तो घर में अंदर बाहर दोनों कर रहे हैं, तो पूरा घर गंदा हो ही जा रहा है। तो मैंने सिर्फ मैं रोज़ झाड़ू लगा, क्योंकि झाड़ू तो रोज़ लगना ही लगना, झाड़ू मैं लगा दे रही हूँ, पोछा भी मैं रहने दे रही हूँ।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? तो बस कल जो थोड़ी सी वीडियो जो सुबह में जो क्लिप ली थी मैंने, उसके बाद फिर कोई क्लिप नहीं ले पाई थी, टाइम ही नहीं मिल पा रहा है। आज आ रहे हैं वो लोग काम करने के लिए ना, फिर पहले तो ऊपर चल रहा था, अभी तो घर में ही चल रहा था, फिर दिन भर कभी बाहर कभी अंदर करते रह रहे हैं ना, तो फिर टाइम नहीं मिल पा रहा है। और कोई आ रहता है घर में ना तो फिर थोड़ा सा ना अजीब, मतलब उतना कंफर्टेबल मुझे नहीं लगता है, तो नहीं हो पा रहा है उतना।
तो कल जो क्लिप बनी थोड़ी सी, बस उसके बाद फिर मैंने कोई <laughs> क्लिप नहीं ली थी। और अभी बस अगली मॉर्निंग है, अभी सुबह के साढ़े नौ बज रहे हैं। ये देखिए, साढ़े नौ कृषि स्कूल जा चुका है, हस्बैंड ऑफ़िस चल चले गए हैं। ऑफ़िस क्या विज़िट पे गए उनका आजकल विज़िट ही चल रहा है। तो सुबह वो भी शायद साढ़े छः के आसपास वो निकल गए थे। तो वैसे तो रोज़ शाम को आ जा रहे थे, पर आज नहीं आएँगे, कल हो से कल शाम तक आएँगे, दो दिन का उनका विज़िट है तो मतलब दो आस पास कहीं रहते हैं ना विज़िट पे तो फिर शाम को आ जाते हैं, पर अगर दूर जाते हैं तो फिर तो आ, मतलब वहाँ अगल बगल जो भी जितना रहता है सब करके ही फिर आते हैं। तो इसलिए हो सके शायद कल शाम को आएँगे। और अभी घर पे है, अभी की क्लास चल रही है। ये देखिए कैसे बैठा है। घर पे का यही फ़ायदा, जैसे मन करे वैसे बैठ जाओ, कोई मतलब नहीं, कोई डिसिप्लिन नहीं, जैसे मन किया वैसे बैठ गए, किसी को देखना है नहीं। तो बस अभी चलती हूँ नाश्ता बनाने, नाश्ता हमारा नहीं हुआ है। वैसे मैंने कृषु के लिए ओट्स बनाया था सुबह में नाश्ता करने के लिए, स्कूल गया है कृषु ना, तो अभी ने कर लिया साथ में ही। और उसको लंच में मैंने आलू का पराठा दिया है, तो अपने लिए भी वही नाश्ता बनाऊँगी। तो बस अभी चलती हूँ नाश्ता बनाने। पहले थोड़े से कपड़े हैं उनको डालाती हूँ छत पे, जो अभी नहाना वहाना मेरा हो चुका है तो वो कपड़े हैं तो उनको छत पे डालाती हूँ। और घर की मेरी हालत देखिए एकदम बुरी हुई है, पूरी चीज़ें ना बिल्कुल दम छितर बितर सब कुछ फैला हुआ है। देखिए चीज़ें कितनी <laughs> झाड़ू सिर्फ मैंने झाड़ू लगाया, पोछा नहीं लगाया है, क्योंकि फिर वो लोग आएंगे काम करेंगे ना तो गंदा ही होगा। पोछा लगाने क्योंकि पूरा फैला हुआ है ना, समझ में भी नहीं आ रहा पोछा कैसे कोई लगाए। तो काम यहीं घर में ही हो रहा था तो इसलिए सब फैला पड़ा हुआ है। तो चलिए हो सके शायद आज ख़त्म हो जाए, फिर कल से घर साफ़ करना पड़ेगा, पूरा घर सब क्लीन करना पड़ेगा कल। आज तो हो सके, आज उम्मीद है कि आज मतलब ख़त्म हो जाएगा काम, थोड़ा सा ही बस बचा है। तो चलिए मैं कपड़े डाल के आती हूँ, उसके बाद नाश्ता बनाती हूँ। और हाँ, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगेगी ना तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।
और अभी यहाँ हो रहा है ये काम, और ये ना थोड़ा सा पता नहीं क्यों अंधेरा दिख रहा है। इधर से जब भी मैं क्लिप लेती हूँ ना थोड़ा सा अंधेरा दिखने लगता है, तो प्लीज़ आप लोग मैनेज कर लीजिएगा, जबकि मैंने मोबाइल की ब्राइटनेस ही बढ़ा रखी है, फिर भी पता नहीं क्यों अंधेरा हो रहा है। तो बस ये थोड़ा सा काम मैंने कहा चलो आप लोगों को दिखा देती हूँ, बाकी तो जो पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि क्या काम हुआ है। और अभी हो चुकी है शाम क्या या रात का ही है, क्योंकि साढ़े सात या पौने आठ का टाइम हो रहा है, भैया लोग जा चुके हैं, काम आज ख़त्म हो गया मेरा। तो बस जो चीज़ें थोड़ी सी फैली पड़ी थी ना, जैसे ये सनमाइका है जो कि टुकड़े थोड़े से बचे हुए थे, क्योंकि काम अभी आगे हमें और करवाना है तो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत इनको काम पड़ेगा ही इनका। तो बस इन सबको मैं फोल्ड करके एक तरफ रख दे रही हूँ, क्योंकि इनसे क्या है ना हाथ बहुत जल्दी, हाथ पे बहुत जल्दी कट जाते हैं। और अभी तो अभी पढ़ने बैठा, पर जहाँ वो पढ़ के उठेगा ना फिर उसकी शैतानियाँ शुरू हो जाएंगी।
इसलिए मैं जो भी चीज़ें फैली पड़ी हैं ना, उनको मैं पहले हटा दे रही हूँ। यहाँ पे जो आप लोगों को छोटी सी एक चौकी सी दिख रही है ना, जो मेरी पूजा की चौकी थी, वो थोड़ी सी ना ख़राब हो गई थी, मैंने उसको फिर से बनवा लिया, जो कि बहुत सुंदर लग रही है बनने में। पहले क्या था, उसके ऊपर जो लगा हुआ था ना सनमाइका, वो सब उखड़ गया था, बिल्कुल मतलब फट फट सा गया था, अच्छा नहीं लग रहा था। और कभी कभी ना अचानक उठाने में चोट भी लग जा रही थी। तो बस उसको मैंने दोबारा बनवा लिया, जो कि बहुत सुंदर हो गया है। तो बस काम तो आज ख़त्म हो गया, पर अब शुरू होगा सफाई का काम। तो बस यहाँ जो भी चीज़ें फैली पड़ी थी ना, जैसे तार वगैरह कुछ काम था उन लोगों को, वो हो गया। जो लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े जो अंदर पड़े हुए थे, जैसे बीट वगैरह के जो होते हैं, मेन जो लकड़ी जो बाहर पड़ी है उनको तो मैं कल हटाऊँगी, पर जो अभी घर के अंदर जो चीज़ें फैली हैं ना, बस उनको मैं अभी हटा ले रही हूँ। क्योंकि क्या होगा ना, जब चीज़ें हटा लूँगी ना सुबह में मुझे थोड़ा सा आराम हो जाएगा। सफाई तो मैं सारी सुबह में ही करूँगी, सिर्फ जो चीज़ें फैली उनको हटा देती हूँ, क्योंकि अब तो रात के वही साढ़े सात या पौने आठ चाहे आठ का ही जो भी टाइम हो रहा था, अभी मुझे ध्यान नहीं है। तो रात में तो झाड़ू पोछा कुछ नहीं होगा, बस चीज़ों को मैं हटा ले रही हूँ, सारी सफाई उसके बाद सुबह करूँगी। तो यहाँ आ गई हूँ मैं खाना बनाने के लिए। खाना भी अभी कुछ भी नहीं बना था, अभी तो यहाँ तक कि बर्तन वगैरह सब कुछ मेरे पड़े हुए हैं अभी। बस सुबह के ना थोड़े से चावल बचे हुए थे, तो मैंने कहा चलो उसको पका देती हूँ, उसको खीर बन जाएगी उसकी। और साथ में थोड़े से जो सुबह मैंने आलू के पराठे बनाए थे उनका आलू बचा हुआ है, तो उनका आलू का पराठा बना लूँगी, साथ में रोटियाँ सेक दूँगी तो बच्चे खीर और रोटी आराम से खा लेंगे। और अभी यहाँ पर सेक रही हूँ रोटियाँ। टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है, नौ बज गए हैं रात के। थोड़ा बहुत भी जो मतलब जो चीज़ें फैली थी उनको करने में मुझे लेट हो गया। तो बस जो बर्तन वगैरह थे वो तो मैंने धुल लिए थे, साथ में जो खीर बनने के लिए रखी थी, जो चावल बचे थे वो भी बन गई। तो बस यहाँ पे अब रोटियाँ ही सेकनी बाकी रह गई थी, तो बस थोड़ी सी रोटियाँ सेक लूँगी और थोड़ा सा जो आलू बचा हुआ था जो आलू के पराठे का, तो बस वो पराठा बना लूँगी। बस इससे हो जाएगा हमारा खाना। और इसी के साथ आज की वीडियो का यहाँ पे एंड करती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ जो आज का व्लॉग जो छोटा सा मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी।